सारण में लड़ाई बीज़ेपी के राजिफ रताप रूटी और लालू यादव की बेटी रोहिनी आचारे के बीचार दोनों अपने वोट बैंक के लिए जाने भी जाते हैं वी जिपी का अपना वोट बैंक है, रूडी का अपनी एक popularity है और लालू यादव का अपनी एक popularity है अगर सारन के जाती है, समी करण के बाद करें तो यहाँ बर सबसे ज्यादा 25 प्रतीशत 17 voters हैं 23 प्रतिशत राजपूत है 25 प्रतिशत वैशावोटर्व है जबकि 13 प्रतिशत नुस्ल्मान वोटर्व, 12 प्रतिशत दलेट वोटर्व की आबादी है RJD की रोहनी आचार्य मैदान में है यानि के मुफलिम यादा वोटर्फ आरजडी के कोटे के तो वही राजी प्रताब रूटी को राजपूत और वैशे वोटर्फ का फिमर्थन हाफल है कहा ये जाता है कि इसलिए यहाँ पर राजपूत और वैशे वोटर्फ के जंग भी चलती है चपरा में कल रोहनी आचार्या एक मदान के इंदर पर गई वहाँ पर BJP और RJD के समर्थक पहुँच गए रोहनी का आरोप ये था कि यहाँ पर गलत तरीके से वोटिंग हो रही है लेकिन BJP के समर्थकों ने कहा कि ये बिल्कुल जूटा आरोप है रोहनी मदान को प्रभावित करना चाहती है दोनों के समर्थकों के भी जड़प होने लगी पत्थरा हुआ पुलिस पहुची मामला शांत हो गया लेकिन तनाओ बना रहा और आज सुबह उसी तनाओ ने और आगे बात बढ़ा दी और छपरा के भिखारी ठाकिर चौक पर जहांसे हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं ठीक इसी जगह पर जब RJD और BJP के समर्थक एक बार फिर पहुचे तो उसके बाद एक बार फिर यहां पर जड़प होने लगी और बात इतनी बढ़ी कि उसके बाद गोली भी चल गए यहां पर आप देखिए काफी संख्या में पुलिस कर्मियों की अब तैनाती कर दी गई है लालू यादब जब यहां चुनाओ मैदान में हुआ करते थे राजी परताब रूडी से उनका मुकाबला होता था तो उस दोरान भी यहां पर एक बार काफी हिंसा हुई थी मदान रद करने की नौबात आई थी मदान रद हुआ था और एक बार फिर लंबे समय के बाद यहां की तस्वीरें ऐसी देखने को मिली है जिसमें हिंसा पूल और इसका नतीज़ा यह कि भोटिंग के ठीक एक दिन के बाद छपरा में काफी तनाव हो गया धी चपरा का जो एक राजनितिक समिकरन जो एक जातिकत समिकरन है वो भी कुछ इस तरह का है जहां दो जातियों के बीच यहां पर एक तरह की राजनितिक प्रतिदोंदिता रही है यहां पर 11 वोट करीब 25 फीजदी हैं और 23 फीजदी जो हैं वो राजपूत वोट हैं तो इन दोनों के बीच यहां पर मोटे तोर पर मुकाबला माना जाता रहा है और यहां पर डिलिमिटेशन के बाद जो है जो जातिकत समीकरन है राजनितिक समीकरन है उसमें ही बदला हुआ है तो ऐसे में यहां पर इन दो जातियों के बीच का जो मुकाबला है वो यहां पर हमेशा तनाव लाता रहा है तो यह जो भिकारी ठागूर चौक है इसी चौक के ठीक बगल से एक सड़क जाती है इसी रास्ते में जो मिर्तक हैं उनके परिवार वालों का घर है मोटे तोर पर इस सड़क में जो आरजेडी के समर्थक जादा संख्या में है यादव जातियों की इधर अच्छी खासी संख्या है तो इसी रास्ते में उनका घर है और अभी थोड़ी दिर पहले पोस्ट माटम के बाद जो शव है वो यहाँ पर पहुंच चुका है और पुलिस यह चारी है कि सब कुछ शांति पूर्वक संपन हो जाए और उसके बाद फिर जो जांच की प्रकिरिया है वो आगे पूरी की जा का फैसला लिया गया है और फिलहाल अभी कोशिश यह की जा रही है कि किसी भी तरह से हालात आगे बिगड़े नहीं और इसलिए चप्पे चप्पे पर यहाँ पूलिस करणों की तनाती कर दी गई है जिले के जिले के जो तमाम बड़े अधिकारी है वो खुद मौके पर कै तो निर्देश भी दिये जा रहे है कि तो पुलिस कर्मियों को हिदायत निर्देश की यहीं पर बने रहना है लंबे समय के बाद इस तरह की तस्वीर यहाँ देखने को मिली है बिहार में चुनाओं में हिंसा पिछले कई चुनाओं से नहीं हो रही है थी और एक अच्छी की तस्वीर बिहार से पेश होती थी हलाकि छपरा में इस तरह का तनाओं पहले होता रहा है जब लालू परसाद यादव और राजी परता भ्रूड़ी आमने सामने हुआ करते थे तो छपरा में इस तरह की हिंसा छिटपुट घटनाय होती थी और एक बार मदान को रद भी किया गया था तो छपरा को लेकर आशंकाय जरूर थी लेकिन मोटे तोर पर बिहार में शांती पुरुवक मदान देखने को मिला है और बिहार की जो पहचान एक पहले थी एक समय वो भी था बिहार का जब यहां बूथ कैप्चिरिंग हुआ करती थी और जिस तरह से हिंसा ह हुई है एक लंबे समय के बाद हुई है इसलिए सबसे बड़ी चुनावती पुलिस की और प्रशासन की यही है कि इस पूरी घटना से सकती से निप्टा जाए आगे अभी चुकि दो चर्नों का चुनाओ बचा हुआ है और ऐसे मैं आज की इस घटना को लेकर कहीं को इसकी प्रतिक्रिया ना हो चुकि मोटे तौर पर इस घटना में जो दो समझातियां जो आमने सामने नजर आ रही हैं दो दल के समर्थक हैं और यहां पर जैसा कि मैंने बताया कि मोटे तौर पर जो जातिय समीकरन है उसमें राजनितिक प्रतितोंदिता भी दो प्रमुख जातिय के बीच है राजपूत और यादव के बीच में और ये जो कल जो जगड़े की शुरुवात हुई है अब मोटे तोर पर ये जो दल का जगड़ा है वो जातियों के जगड़े में न तब्दील हो जाए अब इसको ध्यान रखना एक बड़ी चनोती है फिलहाल जो प्रभावित चुनाओ कई चरनों का बचा हुआ है और चुनाओ में इन बातों की काफी एहमियत होती है कि जातिय समीकरन प्रभावित न हो कहीं दूसरी सीटों पर उसका असर न पर जाए तो इन सारी चीजों को देखते हुए जाहिर है अभी जो राणितिक डल है वो अपनी राणिती बनाएंगे और फिलहाल अभी इस्तिती जो है यहां पर समाल ली गई है इस्तिती यहां पर बेहतर है चुकि काफी संख्या में पुलिस को तैनात कर दिया गया है